नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि एयरफोर्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट अगर कोई वेपन सिस्टम होता है तो वो होता है उसका फाइटर जेट या फिर एयरक्राफ्ट। इसके अलावा नेवी के लिए वारशिप होता है और उसी तरह से आर्मी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका मेन बैटल टैंक। और आज हम बात करेंगे इंडियन आर्मी के मेन बैटल टैंक के बारे में कि फ्यूचर में इंडिया के क्या Plan है और अभी कौन कौन से टैंक इसके पास में है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी हमारी आर्मी के पास में सबसे मेन जो बैटल टैंक है, सबसे ज़्यादा संख्या में है, वो है टी नाइन्टी टैंक, जिसे हमने रशिया से खरीदा है और लोकली इसे लाइसेंस मैन्युफैक्चर्ड भी किया है। और इसके बाद में दोस्तों हमारे पास टी सेवेंटी टू टैंक भी है जो लगभग सत्रह सौ की संख्या के अंदर है और इन्हें रिप्लेस भी किया जाना है। ऐसे में इसी के लिए ही ऑप्शन देखा जा रहा है। और ये टी सेवेंटी टू टैंक भी रशियन टैंक ही है और हमारे पास लोकली बने अर्जुन टैंक भी है। अगर हम अर्जुन टैंक की बात करें तो अभी इसके दो वर्जन हैं, एम के वन और M K one A. M K one A का ऑर्डर अभी रिसेंटली दिया गया है जो कि एक सौ अठारह की संख्या में है और माना जा रहा है कि 2025-26 तक इसकी दो रेजिमेंट खड़ी हो जाएंगी। और इससे पहले 2012 के अंदर Arjun M K one tank deliver किया गया था इंडियन आर्मी को। और जो अभी Arjun M K one A tank है, इसके अंदर लगभग 14 इंप्रूवमेंट की गई हैं और काफ़ी चीज़ें इसके अंदर चेंज की गई हैं, यानी कि ये बेहतर टैंक है। और दोस्तों इसके अलावा हमारा Plan Arjun M K two का भी था जो कि इससे भी बेहतर होना था। अभी उसके Plan के बारे में कोई भी क्लैरिटी नहीं है, लेकिन इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा डिज़ाइन चेंज किए जाने थे जब पहले इसके बारे में अनाउंसमेंट हुई थी, और साथ ही इसके वेट को भी कम किया जाना था जो अभी प्रेजेंटली अड़सठ पॉइंट पाँच टन है। लेकिन दोस्तों अभी ऐसा लगता नहीं कि Arjun M K two tank कभी आएगा, क्योंकि इसके वेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है और इंडियन आर्मी भी अब नए टैंक के बारे में सोचती है। तो ऐसे में बात चल रही है next generation main battle tank के बारे में। इसे N G M B T भी कहा जाता है। ये basically T seventy two main battle tank को रिप्लेस करने के लिए होगा। और इसके लिए पार्लियामेंट्री कमेटी ने एक सिफारिश भी की थी कि इसके लिए डीआरडीओ को अलग से फंड दिया जाना चाहिए। और उसके बाद में ऐसा लगा कि एक मीडियम वेट का टैंक बनाया जाएगा और 50 की संख्या के अंदर इनकी डेवलपमेंट भी की जाएगी, जिन्हें दोस्तों कहा जा रहा था कि हमारे इंडिजिनस इंजन से ही पावर मिलनी थी जो कि 1500 हॉर्स पावर का होना था। और साथ ही इसके लिए लोकली एक स्मूथ बोर की गन भी बनाई गई थी जो कि 120 एम एम की थी। लेकिन दोस्तों इसके अलावा 2010 में भी एक बार इसके ऊपर चर्चा चली थी। उस समय इस टैंक को फ्यूचर मेन बैटल टैंक कहा जा रहा था, लेकिन इसके ऊपर ज़्यादा आगे नहीं बढ़ा जा सका क्योंकि इंडियन आर्मी के टॉप ब्रास का इंटरेस्ट रशिया के नए टैंक के अंदर था जो कि नेक्स्ट जनरेशन का मेन बैटल टैंक कहा जा रहा है, जिसका नाम टी फोर्टीन अरमाटा है। और ऐसी कई बार रिपोर्ट भी आई है कि इस टैंक को इंडिया खरीद सकता है टी नाइन्टी के बाद में। तो ऐसे में दोस्तों अब इंडियन आर्मी के पास में एक ही ऑप्शन है कि अर्जुन एम के टू अगर नहीं आ रहा तो next generation main battle tank programme के ऊपर फोकस किया जाए, और इसके लिए दोस्तों जल्द ही काम भी शुरू हो सकता है, क्योंकि Arjun M K one A tank का भी ऐसा लग रहा था कि इसका ऑर्डर नहीं आएगा। जब इसकी दो रेजिमेंट का ऑर्डर दे दिया गया तो उसके बाद आगे की उम्मीदें भी बढ़ गई हैं। और जब से आत्मनिर्भर भारत कैंपेन लॉन्च हुआ है तो ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश की जा रही है कि डिफेंस की सारे इक्विपमेंट लोकली बनाए जाएं और टैंक के अंदर हम काफ़ी ज़्यादा सफलता हासिल कर चुके हैं, इसीलिए उम्मीद यही होगी कि इसे लोकली ही बनाया जाएगा और टी सेवेंटी टू टैंक्स को रिप्लेस किया जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।